सो हेलो गाइस, तो वीकली current affairs वाले इस वीडियो में मई महीने के पहले वाले हफ्ते का हम पहला वाला पार्ट कवर करेंगे। और कौन-कौन से दिन आएंगे इसमें, एक, दो, तीन, चार, चार मई तक हम लोग इसमें कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं, इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपके crack exam एप्लीकेशन पे, जहां जाकर के इन सभी क्वेश्चन की आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहीं पे आपको इसकी पीडीएफ पे मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि अभी हाल ही में कौन सा जिला प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत शत प्रतिशत परिवारों को शामिल करने वाला देश का पहला जिला बन गया है। तो आंसर होगा अरे ओ सांबा। तो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ये दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। इसमें प्रति परिवार हर साल पांच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा दिया जाता है। तो इस योजना के तहत सांबा देश का पहला जिला बन गया है जहां सौ प्रतिशत परिवारों को इस योजना में शामिल कर लिया गया है। और ये अरे ओ सांबा, ये सांबा कहाँ है रे? ये जम्मू कश्मीर का जिला है सांबा, याद रखना। और इस जिले के सभी परिवारों के पास अब आयुष्मान गोल्डन कार्ड आ चुका है। मतलब जो भी परिवार इस योजना में जुड़ जाता है तो उसके पास एक आयुष्मान गोल्डन कार्ड होता है। अच्छा, अगर आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए कि उड़ीसा का बाल विवाह मुक्त जिला कौन सा बना अभी, तो गंजाम जिला। भारत का पहला सौ प्रतिशत वैक्सीनेशन वाला जिला कौन सा बना था? हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला। और भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य कौन सा है? गोवा है। अभी पहला सौ प्रतिशत एलपीजी वाला राज्य कौन सा बना था? हिमाचल प्रदेश बना था। अच्छा, अगर आपसे प्रश्न पूछे कि भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत अभी कौन सी बनी थी, तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर का पल्ली गांव। देश का पहला फ्लोटिंग एयर थिएटर ये कहां पे स्थापित किया गया था? डल झील में। और ये डल झील कहां पर है? जम्मू कश्मीर में। और डल झील में अभी एक बैंक ने अपना तैरता हुआ एटीएम भी स्थापित किया था, उस बैंक का नाम बताइए। और अब इस डल झील की साफ सफाई के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने अथवास पहल भी शुरू की थी, तो वो भी याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा, तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि अंतरिक्ष उपग्रहों के खिलाफ मिसाइल परीक्षणों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा करने वाला पहला देश कौन सा बना? तो आंसर होगा अमेरिका। तो अमेरिका अंतरिक्ष उपग्रहों के खिलाफ मिसाइल परीक्षणों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। अच्छा बताओ, अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कौन है? आप जानते हो कमला हैरिस है, जो कि राष्ट्रीय अंतरिक्ष परिषद की अध्यक्षता करती है। उन्होंने ये घोषणा की है कि इस तरह के परीक्षणों से बनाया गया मलबा अंतरिक्ष यात्रियों और उपग्रहों की सुरक्षा के लिए खतरा है। और वैसे आपको बता दूं, अमेरिका हो गया, चाइना, रशिया, भारत और भी कई देश हो गए जिन्होंने इस तरह के परीक्षण किए हैं और अंतरिक्ष में मलबा पैदा किया है। और देखो, अमेरिका की बात है तो एक दो नाम जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अभी चर्चा में रहे वो याद रखना। एक तो नाम याद रखना माया एंजेलो का। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला का नाम, तो आंसर होगा माया एंजेलो।
और इनके साथ कौन सा पक्षी था उस सिक्के पे? बाज, ये भी याद रख लो। उसके अलावा अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? तो आंसर होगा केतानजी ब्राउन जैक्सन। और अभी अमेरिकी नौसेना के इतिहास में परमाणु वाहक पोत का नेतृत्व करने वाली पहली महिला कौन बनी थी? एमी बोरश्मिट। याद रखना ये नाम बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी देश का पहला green field green based ethanol plant का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा पूर्णिया, बिहार में। तो पहला तो आप ये याद रखेंगे कि ये देश का पहला green field green based ethanol plant है जिसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया? पूर्णिया, बिहार में किया गया। और इसका अभी उद्घाटन किया बिहार के ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। तो यहाँ पे रोजाना 65,000 लीटर की क्षमता से इथेनॉल का उत्पादन होगा और इसको बनाने में कितनी लागत आई है? 105 करोड़ रुपए। यहाँ पे ईंधन के रूप में चावल की भूसी का प्रयोग किया जाएगा। तो ये देश का पहला अनाज आधारित इथेनॉल प्लांट है, ये आप याद रखिएगा। अच्छा, एक प्रश्न का उत्तर दीजिए कि भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र प्लांट ये कहाँ पे शुरू हुआ? तो फिर आंसर होगा असम में। और पूछा जाए कि भारत का पहला उच्च राख कोयला गैसीकरण आधारित मिथेनॉल उत्पादन संयंत्र, इंग्लिश में बोलेंगे तो high ash coal gasification plant, ये कहाँ पे स्थापित हुआ? तो आंसर होगा हैदराबाद में। और भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट कहाँ पे स्थापित होगा? मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। और आपको याद होगा अभी साउथ कोरिया ने दुनिया के सबसे बड़े hydrogen fuel cell power plant का भी उद्घाटन किया था। तो ये कुछ पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। बढ़ते आगे। चलिए बताइए, जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो अभी महाराष्ट्र ने देशी और लुप्त प्राय जानवरों, फसलों और समुद्री प्रजातियों के संरक्षण के लिए एक जीन बैंक परियोजना स्थापित करने की घोषणा की है। इसके लिए अगले पाँच सालों में 172.39 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ये परियोजना जलवायु परिवर्तन के कारण खाद्य श्रृंखला पर प्रभाव को कम करने पर ध्यान केंद्रित करेगी। तो सिंपल सा याद रखेंगे, जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए किस शहर ने देश की पहली डिजिटल बस सेवा का उद्घाटन किया, तो आंसर होगा मुंबई। और अभी अप्रैल में पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन 2022 का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? मुंबई में। और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100% परिवारों को शामिल करने वाला पहला जिला कौन सा बना? जम्मू कश्मीर का सांबा जिला। और भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ पे किया गया?
ये कोलकाता के श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट में किया गया। उसके अलावा बताओ मुझे आप कि भारत का पहला कम्युनिटी रेडियो स्टेशन यानी कि सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम है दूधवाणी, इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया? गुजरात में। अच्छा, एक प्रश्न का उत्तर तो आप ही को देना है कि झारखंड का कि किस राज्य का है जामताड़ा जिला, जो कि देश का पहला जिला बन गया है जिस जिसके हर गांव में पुस्तकालय है, लाइब्रेरी है। बताओ किस राज्य का है जामताड़ा जिला। बढ़ते आगे। अच्छा चलिए बताइए, दुनिया की सबसे उम्र दराज व्यक्ति अभी कौन बन गई? तो आंसर होगा सिस्टर आंद्रे। आप लोगों ने अभी पढ़ा होगा जापान के काने तनाका का भी निधन हो गया, जो कि दुनिया की सबसे बुजुर्ग महिला थी। 119 वर्ष उनकी उम्र थी, लेकिन उनका अभी कुछ समय पहले निधन हो गया। तो अब उनके बाद 118 वर्ष की ये फ्रांसीसी नन है सिस्टर आंद्रे, अब यह आधिकारिक तौर पर दुनिया की सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गई है। चलो मुझे बताओ, यूनिसेफ की अभी नए प्रमुख कौन बनी थी? कैथरीन रसेल। और यूनाइटेड अरब अमीरात की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में अभी किसे चुना गया? तो नौरा अल मतरोशी को। और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के महासचिव कौन बने? झांग मिंग बने। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में कौन हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी इलेक्ट्रिक पोत बनाएगा? तो आंसर होगा कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। तो हमारे जो शिपिंग मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, उन्होंने कहा कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी यानी कि इंडिजिनस इलेक्ट्रिक शिप बनाएगा। और अभी मैंने आपसे एक प्रश्न भी पूछा था कि भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहां पे शुरू हुआ? तो आंसर होगा असम में। चलो बताओ, अभी जापान ने किस नाम से अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की थी? तो आंसर होगा हाईबरी। और हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट कहाँ पे स्थापित किया गया? लद्दाख में, मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन से चलने वाली बसें चला करेंगी। और आपको याद होगा गेल यानी कि gas authority of India limited ने प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की अपनी तरह की पहली परियोजना शुरू की कहाँ पे? इंदौर, मध्य प्रदेश में। और अभी दुनिया का पहला हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट जिसका नाम है द जेट, ये कहाँ पे लॉन्च की गई? दुबई में। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। चलिए बताइए, अभी पीवी सिंधु ने एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा ब्रॉन्ज मेडल। अच्छा अब आप लोग ही बता दो, ये एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी मनीला, फिलीपींस में, जिसमें हमारी शटलर जो है पीवी सिंधु, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अच्छा इन्होंने किसको हराया? जापान के अकाने यामागुची को हराया। और आपको बता दूं, वैसे ही इस टूर्नामेंट में पीवी सिंधु का ये दूसरा पदक है, क्योंकि इससे पहले भी सन 2014 में जो एशियन बैडमिंटन टूर्नामेंट हुए थे उसमें भी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। वैसे पीवी सिंधु से कुछ पॉइंट्स मैं आपको याद दिलाऊं तो अभी दो टोक्यो ओलंपिक जो 2020 हुआ था उसमें भी इन्होंने ब्रॉन्ज जीता था। उसके अलावा आपको याद होगा सैयद मोदी बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 जो कि लखनऊ में हुआ था, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल इन्होंने ही जीता था।
और उसमें मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता था? किसी ने भी नहीं, मैच नहीं हुआ था क्योंकि खिलाड़ी पॉजिटिव पाए गए थे। उसके अलावा स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 का टाइटल भी पीवी सिंधु ने जीता। और पीवी सिंधु के ऊपर एक बुक भी आई थी अभी, shuttling to the top the story of PV Sindhu. क्या बता सकते हो इस बुक को किसने लिखा है? तो आंसर हो जाएगा वी कृष्ण स्वामी ने। याद रखना ये चीजें। बढ़ते आगे। चलिए बताइए, मई 2022 में जूनियर वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? तो आंसर होगा हर्षदा शरद गरुड़। तो अभी हर्षदा शरद गरुड़ ये जूनियर वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय बन गई है। और ये चैंपियनशिप हुई कहाँ पे थी? ग्रीस में। तो ये मात्र 16 साल की है हर्षदा शरद गरुड़। अभी इन्होंने 45 किलोग्राम कैटेगरी में 153 किलोग्राम का भार उठाया और इस प्रकार इन्होंने गोल्ड जीता। वैसे इस तरह से ये मीराबाई चानू और अचिंता शेउली के बाद जूनियर वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली तीसरी भारतीय हैं, लेकिन गोल्ड जीतने वाली तो पहली है। पदक उन्होंने भी जीते थे लेकिन गोल्ड इन्होंने जीता है। बाकी तस्नीम मीर का नाम आपको याद होगा, ये गुजरात की है, अभी दुनिया की number one junior badminton player बनी है ये। अच्छा, कोमल कोहर के बारे में आपने सुना होगा, ये वेटलिफ्टर है। अभी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो दूसरा संस्करण हुआ था, कहाँ पे? कर्नाटक के बंगलुरु में, उसमें पहला गोल्ड इन्होंने ही जीता था और नेशनल रिकॉर्ड भी तोड़ा था 45 किलोग्राम कैटेगरी में। बाकी वेटलिफ्टिंग में एक नाम आपने ज़रूर सुना होगा, कर्णम मल्लेश्वरी का। ओलंपिक के इतिहास में पदक जीतने वाली पहली महिला यही थी। तो ये सब नाम ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा, फिर बताइए अभी हाल ही में पहले केरल ओलंपिक खेल ये कहाँ पे शुरू हुए? तो आंसर होगा तिरुवनंतपुरम में। तो पहली बार हो रहे हैं ये केरल ओलंपिक गेम्स और अभी ये कहाँ पे शुरू हुए हैं? केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम में अभी 30 अप्रैल को शुरू हुए। और ये कब से कब तक हुए? 30 अप्रैल से 10 मई तक। और यहाँ पर जो बॉक्सर है एमसी मैरी कॉम, उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। अच्छा, एक और पॉइंट बनेगा यहाँ पे कि इन खेलों का शुभंकर मैस्कोट क्या रखा गया? नीरज नाम का एक खरगोश यहाँ का मैस्कोट रखा गया। ओलंपिक के बारे में आपको बताइए, अभी टोक्यो ओलंपिक आपने पढ़ा होगा, जो कि एक तरह से समर ओलंपिक थे। कौन से नंबर के? 32वें नंबर के, टोक्यो जापान में हुए, जिसका शुभंकर क्या था? मिराइतोवा। और पैरा ओलंपिक का था सोमाइती। अब अगले वाले समर ओलंपिक 2024 में होंगे, पेरिस फ्रांस में होंगे। अभी आपको होगे 2022 में भी तो हुए थे कोई ओलंपिक, तो हुए थे, लेकिन वो विंटर ओलंपिक थे। वो हुए थे बीजिंग चाइना में, और उसका शुभंकर था बिंग ड्वेन ड्वेन, और उसके जो पैरा ओलंपिक है उसका था श्वेन रॉन रॉन। तो ये भी बातें ध्यान रखना, बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए 2022 में अपनी तरह की पहली five into five pro basketball league ये कहाँ पे शुरू की जाएगी? तो आंसर होगा भारत में। तो ये होगी 2022 के अंत में। ये अपनी तरह की पहली five into five pro basketball league है जिसमें 12 टीमें होंगी। इसका आयोजन करेगा एलिट स्पोर्ट्स इंडिया। अच्छा मुझे बताइए 2023 में जो street child cricket world cup है ये कहाँ पे होंगे? ये भारत में होंगे। और 2023 में आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप ये भी भारत में होंगे। और इस साल के अंत में आपको बताएं फीफा वर्ल्ड कप भी होंगे कतर दोहा में। अच्छा मुझे बताओ फिडे चेस ओलंपियाड 2022 का आयोजन ये कहाँ पे किया जाएगा? चेन्नई में। पहली बार भारत में होंगे ये, याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए अप्रैल 2022 में दूसरे खेलो मास्टर्स गेम्स 2022 का आयोजन ये कहाँ पे किया जा रहा है? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। और नई दिल्ली में भी कहाँ पे? जो त्यागराज स्टेडियम है वहाँ पे। अभी 30 अप्रैल को ये शुरू हुआ जो कि 3 मई को ख़त्म हो जाएगा। और इसका उद्घाटन किया है हमारे youth affairs and sports minister Anurag Singh Thakur ने। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा संस्करण ये कहाँ पे शुरू हुआ? कर्नाटक में। कर्नाटक के बंगलुरु में, जिसका शुभंकर है, मैस्कॉट है वीरा। और इस साल खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा और पांचवा संस्करण भी होगा। चौथा होगा पंचकुला हरियाणा में और पांचवा होगा भोपाल मध्य प्रदेश में। तो इस प्रश्न में आपको बताना है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किसे अपना एमडी सीईओ बनाया? तो आंसर होगा अंशुल स्वामी को। तो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक अब इसके नए एमडी सीईओ बन गए हैं अंशुल स्वामी। अच्छा शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक से एक बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है। एक्चुअली में आपको याद हो अगर तो ये पहले कोऑपरेटिव बैंक था, सहकारी बैंक था, फिर ये स्मॉल फाइनेंस बैंक बन गया। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन क्या आएगा अगर आएगा तो कि स्मॉल फाइनेंस बैंक में बदलने वाला पहला सहकारी बैंक कौन सा है? तो फिर आंसर करना शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश का सहारनपुर में। अच्छा बताओ डीसीबी बैंक के अभी एमडी सीईओ कौन बने थे? मुरलीयम नटराजन बने थे। पंजाब नेशनल बैंक के एमडी सीईओ कौन बने थे? अतुल कुमार गोयल बने। और यूको बैंक के एमडी सीईओ कौन बने? सोमा शंकर प्रसाद बने। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हमारे नए थल सेना उपाध्यक्ष कौन बन गए? तो आंसर होगा बी एस राजू। तो अभी लेफ्टिनेंट जनरल बी एस राजू यानी कि बग्गावली सोमशेखर राजू ये नए थल सेना उपाध्यक्ष वाइस चीफ बन गए हैं। अब इन्हीं से मिलता जुलता एक कंफ्यूज करने वाला नाम आपके सामने आएगा, डॉक्टर एस राजू का नाम। यह भी न्यूज में था, ये अभी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने थे। तो कंफ्यूज मत होना, थल सेना उपाध्यक्ष तो हैं बी एस राजू और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने थे डॉक्टर एस राजू। समझे मेरे राजू? बाकी अभी पूछा जाए अभी हमारे नए आर्मी चीफ कौन बने? मनोज पांडे बन गए। और मनोज पांडे से भी मैंने आपको तीन मिलते जुलते नाम याद करवाए थे। एक तो मनोज पांडे हो गए, एक मनोज कटियार हैं सैन्य अभियान के महानिदेशक डायरेक्टर जनरल बने, और एक मनोज सोनी यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के पहले अभी नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर कौन बने थे? तो आंसर हो जाएगा जी अशोक कुमार। और इन्हीं के नाम के एक और व्यक्ति हैं जी अशोक कुमार, वो national mission for clean Ganga के डायरेक्टर जनरल बने थे। तो यहाँ पे जो मैंने आपको क्वेश्चन के साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताए हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, ध्यान रखना। वैसे आर्मी डे हम 15 जनवरी को मनाते हैं, नेवल डे नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। और वैसे हमारे नेवल चीफ कौन है? आर हरि कुमार है। एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाते हो और एयर चीफ मार्शल आपके कौन है? विवेक राम चौधरी है। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा तरुण कपूर को। तो पूर्व पेट्रोलियम सचिव हैं ये तरुण कपूर, जिनको अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है। उन्हें 2 साल के लिए नियुक्त किया गया है। और इनके अलावा हरिरंजन राव और आतिश चंद्र को प्रधानमंत्री कार्यालय में अतिरिक्त सचिव एडिशनल सेक्रेटरी के पद पर नियुक्त किया गया। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि अभी नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष कौन बने थे, तो आंसर होगा डॉक्टर सुमन के बेरी। नैसकॉम के नए अध्यक्ष कौन बने? तो कृष्णन रामानुजम बने। और सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधबी पुरी बुच। तो ये नाम भी आपको याद रखने हैं। बढ़ते आगे। चलिए बताइए अभी किससे सहकारिता मंत्रालय में सचिव बनाया गया? तो आंसर होगा ज्ञानेश कुमार को। ज्ञानेश कुमार ये वर्तमान में संसदीय मामलों के मंत्रालय में सचिव हैं। उन्हें देवेंद्र कुमार सिंह के स्थान पर सहकारिता मंत्रालय में सचिव बनाया गया है। अच्छा, इनके अलावा अलकेश कुमार शर्मा का नाम भी याद रखना, क्योंकि अभी इलेक्ट्रॉनिक एंड IT ministry यानी कि सूचना प्रौद्योगिकी व दूरसंचार मंत्रालय में सचिव बनाया गया है अलकेश कुमार शर्मा को। वैसे हमारे सहकारिता मंत्री कौन है? तो जो गृह मंत्री है ना अमित शाह, उन्हीं के पास ये मंत्रालय है। बाकी आप जानते ही हो नए थल सेना उपाध्यक्ष कौन बने अभी? बी एस राजू। और थल सेना अध्यक्ष तो हमारे मनोज पांडे हैं। और doctor S Raju geological survey of India के अध्यक्ष बने हैं। और अगर मैं आपसे पूछूं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अभी पहली महिला निदेशक कौन बनी थी? धृति बनर्जी बनी थी, वो भी याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी हाल ही में सी आई ए यानी कि सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के पहले मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी, इंग्लिश में बोलेंगे तो सी टी ओ यानी कि चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया? तो अच्छा क्वेश्चन है ये भी, क्योंकि पहली बार इस पद पर किसी को नियुक्त किया गया है। तो आंसर होगा नंदू मूलचंदानी, और ये भारतीय अमेरिकी हैं, तो इसलिए भी ये नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बने, तो आंसर होगा इकबाल सिंह लालपुरा। एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने? सुमंत सिन्हा। और अभी हज समिति के अध्यक्ष बने थे कौन? ए पी अब्दुल्ला कुट्टी। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे।
चलिए बताइए सीबीडीटी के नए चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संगीता सिंह को। तो टैक्स मामलों को देखने वाले बोर्ड यानी कि central board of direct tax यानी कि सीबीडीटी, जिसकी अब नई चेयरपर्सन बन गई है कौन? संगीता सिंह। ये इसका अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्ज लेंगी। और किसकी जगह आई है ये? जेबी मोहपात्रा की, जो अभी 30 अप्रैल को रिटायर्ड हो गए। अच्छा, नैस्कॉम के नए अध्यक्ष कौन बने? कृष्णन रामानुजम। इरडाई के अभी नए अध्यक्ष बने देबाशीष पांडा। और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के प्रेसिडेंट कौन बने? टी राजा कुमार। बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि अभी किसने व्हिटली गोल्ड अवार्ड जीता, तो आंसर होगा चारुदत्त मिश्रा ने। तो अभी प्रसिद्ध हिम तेंदुआ विशेषज्ञ और वन्य जीव संरक्षणवादी हैं ये चारुदत्त मिश्रा, और इन्होंने ही प्रतिष्ठित व्हिटली गोल्ड अवार्ड जीता है। तो किसके लिए इन्होंने ये अवार्ड जीता ये याद रखें आप, तो हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए। और ये उनका दूसरा व्हिटली अवार्ड है। इससे पहले 2005 में भी इन्होंने ये पुरस्कार जीता था। आपको याद होगा पिछले साल 2021 में ये व्हिटली अवार्ड किसने जीता था? नुकलू फॉर्म ने जीता था, जो कि नागालैंड से थे। याद आया आपको? और इस बार जीता है चारुदत्त मिश्रा ने हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए। इतना सा याद रखना। अच्छा, दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित जल पुरस्कार कौन सा है? स्टॉकहोम वाटर प्राइज। और ये 2022 का किसको मिला? प्रोफेसर विल्फ्रेड बुत्सर्ट को। बाकी अगर आपसे पूछूं कि champions of the earth life time achievement award किसने जीता, तो आंसर होगा सर डेविड एटनबरो ने। और 2022 का प्रिट्जकर पुरस्कार जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बन गए? फ्रांसिस कैरे। ये जो प्रिट्जकर पुरस्कार है ना, इस पुरस्कार को वास्तुकला का सर्वोच्च सम्मान के रूप में माना जाता है। वास्तुकला यानी कि आर्किटेक्चर, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए किसे पेरू सरकार के द्वारा सर्वोच्च राजनयिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अर्देशिर बीके दुबाश। तो अभी मुंबई में पेरू के पूर्व मानद कौंसिल अर्देशिर बीके दुबाश को पेरू सरकार के द्वारा सर्वोच्च राजनयिक सम्मान, जिसे कहते हैं order of merit in the diplomatic service of Peru, Jose Giorgio Paz Soldan, ये नाम है उस सम्मान का, इससे सम्मानित किया गया है। किसे? अर्देशिर बीके दुबाश को। अच्छा, मैंने अभी आपसे पूछा भी था ना, champions of the earth life time achievement award किसे मिला, तो अब याद हो गया होगा आपको, बताओ किसे मिला? तो आंसर करना सर डेविड एटनबरो को। चलो एक नया प्रश्न आपसे पूछता हूं। अभी world press photo of the year 2022 के लिए किसे चुना गया? तो आंसर करना एम्बर ब्रैकन को, ये कनाडा की है और उनकी फोटो थी जिसका टाइटल है कमलूप्स रेजिडेंशियल स्कूल, उसके लिए इन्हें world press photo of the year 2022 चुना गया था। बाकी प्रिट्जकर पुरस्कार के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, वास्तुकला के क्षेत्र का है ये पुरस्कार, इसे वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार कहते हैं एक्चुअल में। किसे मिला? फ्रांसिस कैरे को, और ये सम्मान पाने वाले ये पहले अफ्रीकी बने। नाम इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार मैं आपको रिपीट कराऊंगा, ये अभी भी करा रहा हूं, आगे भी कराऊंगा, तो ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
अच्छा फिर बताइए अभी हाल ही में किस देश के लैंडस्केप गार्डन जिसका नाम है सिटी ऑफ बर्ल मार्क्स, उसको यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल का दर्जा प्राप्त हुआ? तो आंसर होगा ब्राज़ील। तो ब्राज़ील के शहर रियो दी जेनेरियो में एक लैंडस्केप गार्डन है जिसका नाम है सिटी ऑफ बुर्ले मार्क। तो अभी इसे यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया है। तो इस गार्डन में 3500 से ज़्यादा आपको पौधों की प्रजातियां मिलेंगी। इसे वनस्पति और परिदृश्य प्रयोग के लिए एक प्रयोगशाला माना जाता है, लेबोरेटरी माना जाता है। और इस साइट का जो नाम है ये ब्राज़ील के एक लैंडस्केप आर्किटेक्ट थे बुर्ले मार्क, उनके नाम पर रखा गया है, जिनके पार्कों और बगीचों की डिज़ाइन ने उन्हें वर्ल्ड फेमस कर दिया था। वैसे ये 1985 तक तो उन्हीं का घर हुआ करता था। देखो ब्राज़ील की कैपिटल ब्राज़ीलिया है, करेंसी है ब्राज़ीलियन रियाल और प्रेसिडेंट है जैर बोल्सोनारो। और अगर आपसे पूछा जाए कि अभी भारत का 40वां विश्व धरोहर स्थल अभी कौन सा बना था, तो आंसर होगा गुजरात का धोलावीरा। और उससे पहले 39 नंबर का बना था रामप्पा मंदिर, यह है तेलंगाना में। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत में टोटल कितने भूवैज्ञानिक विरासत स्थल हैं, तो आंसर कर देना 34। टोटल रामसर साइट कितनी है? 49 है। और टोटल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स मैंने आपको बता दी 40 है। और अगर आपसे पूछा जाए अमूर्त धरोहरें इंटेंजिबल साइट्स कितनी है, 14 है। और फोर्टीन नंबर की बनी थी पश्चिम बंगाल की दुर्गा पूजा, आपको याद होगा। तो इंटेंजिबल साइट्स तो है 14 और टेंजिबल साइट्स है 40। क्या अंतर होता है बता चुका हूं मैं आपको कई बार। इंटेंजिबल साइट्स मतलब वो जिन्हें हम हाथ से छू नहीं सकते, जैसे कि मेले हो गए, त्योहार हो गए, जैसे कि अभी हमने कहा दुर्गा पूजा, पूजा अर्चना हो गई, ठीक है, ये होता है। चलो एक प्रश्न का उत्तर और दो। अभी भारत में कहाँ पे जियो पार्क स्थापित किया गया? तो मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा गांव में, ध्यान रखना ये भी बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अप्रैल 2022 में किसे Indian pharma leader of the year award का विजेता चुना गया? तो आंसर होगा सिप्ला लिमिटेड को। तो अभी इंडियन फार्मा अवार्ड्स 2022 और इंडिया और इंडियन मेडिकल डिवाइसेज अवार्ड्स 2022, इन अवार्ड्स को हमारी जो रसायन व उर्वरक मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं भगवंत खुबा, उन्होंने खुद बांटे और इसका आयोजन किया है फिक्की ने। फिक्की मतलब federation of Indian chambers of commerce and industry. अच्छा यहाँ से दो current affairs के प्रश्न बनेंगे आपके कि अभी फिक्की के नए प्रेसिडेंट और नए डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं, तो आप लोग बताइए कौन बने। मैं तो आपको कई बार बता ही चुका हूं, देखते हैं आपको कितना याद है। बाकी इस प्रश्न में देखिए कि हमने कहा Indian pharma leader of the year का अवार्ड किसे मिला, तो सिप्ला को। और Indian pharma innovation of the year का अवार्ड किसे मिला, ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड को। बाकी और भी अवार्ड्स हैं उनकी लिस्ट में यहाँ पे लगा रहा हूँ, तो वीडियो को पॉज करके आप उन्हें देख सकते हैं। बढ़ते आगे।
तो इस प्रश्न में आपको बताना है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किसे अपना एमडी सीईओ बनाया, तो आंसर होगा अंशुल स्वामी को। तो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक अब इसके नए एमडी सीईओ बन गए हैं अंशुल स्वामी। अच्छा, शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक से एक बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है। एक्चुअली में आपको याद हो अगर, तो ये पहले कोऑपरेटिव बैंक था, सहकारी बैंक था, फिर ये स्मॉल फाइनेंस बैंक बन गया। तो यहां से क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन क्या आएगा अगर आएगा तो, कि स्मॉल फाइनेंस बैंक में बदलने वाला पहला सहकारी बैंक कौन सा है, तो फिर आंसर करना शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश का सहारनपुर में। अच्छा बताओ, डीसीबी बैंक के अभी एमडी सीईओ कौन बने थे? मुरलीयम नटराजन बने थे। पंजाब नेशनल बैंक के एमडी सीईओ कौन बने थे? अतुल कुमार गोयल बने। और यूको बैंक के एमडी सीईओ कौन बने? सोमा शंकर प्रसाद बने। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। तो फिर आपको बताना है अभी किस बैंक ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक नया फीचर लॉन्च किया, तो आंसर होगा बैंक ऑफ बड़ौदा ने। तो अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने वरिष्ठ और बुजुर्गों के लिए bank of Baroda world mobile banking platform पर एक नई सुविधा जिसका नाम है बॉब वर्ल्ड गोल्ड को लॉन्च किया है। ये एक अनूठा डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है जिसे वरिष्ठ नागरिकों को सरल, सहज और सुरक्षित मोबाइल बैंकिंग अनुभव प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। बैंक ऑफ बड़ौदा स्थापना होती है इसकी 1908 में, हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है और इसके चेयरमैन कौन है? हसमुख अधिया है और इसके एमडी सीईओ हैं संजीव चड्डा। और इसकी टैगलाइन क्या होती है? India's international bank. आपको याद होगा दो बैंकों का विलय किया गया था बैंक ऑफ बड़ौदा में, बता सकते हो कौन कौन से बैंक है वो? विजया बैंक और देना बैंक। और अभी बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांड एंडोर्सर कौन बनी थी? शेफाली वर्मा बनी थी। अच्छा मुझे बताओ अभी डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट संभव को किसने लॉन्च किया था? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। अभी कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को किसने शुरू किया था? डीबीएस इंडिया बैंक ने। और प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा प्रोग्राम को किसने शुरू किया था? नाबार्ड ने। याद रखना ये सब, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, आरबीआई के अनुसार क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड जारी करने के लिए नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के पास न्यूनतम कितना फंड होना चाहिए खुद का, ये पूछा जा रहा है। तो आंसर होगा 100 करोड़ रुपए। तो अभी आरबीआई ने नई गाइडलाइंस को जारी किया है जो बताती है कि अब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो है, पहली बात तो वो आरबीआई की मंजूरी के बिना क्रेडिट या डेबिट कार्ड को जारी नहीं कर सकती। इसके अलावा अगर वो ऐसा करना भी चाहे तो उनके पास कम से कम 100 करोड़ रुपए का फंड होना चाहिए जो कि उनका खुद का हो, कस्टमर का नहीं हो। ऐसा नहीं हो कस्टमर के पैसे इकट्ठे करके बोल दे कि ये लो 100 करोड़ रुपए, नहीं, खुद का फंड होना चाहिए 100 करोड़ रुपए का। और ये जो नई गाइडलाइंस है ये कब से लागू होंगी? 1 जुलाई 2022 से। यहाँ पे तो आप आरबीआई के बारे में बात कर सकते हो कि आरबीआई की स्थापना कब होती है, 1 अप्रैल 1935 को, हेडक्वार्टर मुंबई में है। और आरबीआई की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे की गई थी, यह भी प्रश्न बन जाता है। यंग हिल्टन आयोग। गवर्नर वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं जो कि 25वें नंबर के हैं। पहले ब्रिटिश गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ और पहले इंडियन गवर्नर थे सी डी देशमुख। इतना याद रखना, बढ़ते हैं आगे।
अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किस भारतीय बैंक ने एमएसएमईज के लिए open for all digital ecosystem को लॉन्च किया? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक। तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने देश में सभी एमएसएमईज के लिए, यानी कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमियों के लिए भारत का पहला open for all digital ecosystem को लॉन्च किया है। और इसका जो उपयोग है ये दूसरे बैंकों के ग्राहक भी कर सकते हैं। और इसके द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं में एक है इंस्टा ओडी प्लस, जिसमें आपको 25 लाख रुपए तक का तत्काल यानी कि इंस्टेंट और पेपरलेस ओवरड्राफ्ट सुविधा मिल सकती है। अच्छा, आईसीआईसीआई बैंक से एक अच्छा प्रश्न बनेगा। इसके जो एमडी सीईओ हैं कौन? संदीप बख्शी। अभी इनको business standard banker of the year 2020-21 चुना गया था। आईसीआईसीआई बैंक का टैगलाइन क्या है? हम है ना ख्याल आपका। अभी इसने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ट्रेड इमर्ज को भी लॉन्च किया था। चलो मुझे बताओ, अभी वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक नया फीचर बॉब वर्ल्ड गोल्ड को लॉन्च किया था बैंक ऑफ बड़ौदा ने। और अभी किस बैंक ने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट संभव को लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। और अभी किस बैंक ने महिला मित्र प्लस नाम से एक बचत योजना शुरू की? तो आंसर होगा फेडरल बैंक ने। याद रखना, बढ़ते आगे। तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि किस दिन को उज्ज्वला दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया। तो आंसर होगा 1 मई को। तो हमारे जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय है, जिसके मंत्री कौन है वैसे? हरदीप सिंह पुरी। तो अभी इस मंत्रालय ने 1 मई 2022 को उज्ज्वला दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। और उज्ज्वला दिवस समारोह की अध्यक्षता असम के डिब्रूगढ़ में की गई। अच्छा, 1 मई को ही क्यों? क्योंकि उज्ज्वला योजना के बारे में आपको याद होगा, इसे 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया से लॉन्च किया गया था, जिसका उद्देश्य क्या है? बीपीएल परिवारों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन देना। अच्छा, ये तो हम लोगों ने बात कर ली उज्ज्वला योजना की। अगर पूछे आपसे कि उज्ज्वला योजना 2.0 ये कब और कहां से लॉन्च की गई थी, तो आंसर हो जाएगा 10 अगस्त 2021 को महोबा यूपी से। अच्छा, हम आगे और भी प्रश्न पढ़ेंगे कि 1 मई को और कौन-कौन से डे मनाए जाते हैं, लेकिन अगर अभी आपको याद है तो इसे पॉज करके कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ और खुद से चेक करो कि आपको याद है कि नहीं है। डेली current affairs में तो आप पढ़ ही चुके हो। अभी हम बढ़ेंगे आगे। तो फिर बताइए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाया गया? इंटरनेशनल लेबर डे या वर्कर्स डे भी आप बोल दीजिए, 1 मई को मनाया जाता है इसको, ये याद रखना। वैसे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो देखो, इसकी स्थापना होती है 1919 में, हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब इसके अध्यक्ष का नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अध्यक्ष अभी नए बने हैं, तो यहाँ से आपका एक अपॉइंटमेंट का क्वेश्चन भी क्लियर होगा कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के नए अध्यक्ष कौन बन गए, तो आंसर होगा गिलबर्ट होंगबो। पहले गाय राइडर थे, अब नए आ गए गिलबर्ट होंगबो। और वैसे तो ये इस अध्यक्ष पद पर आने वाले 11वें व्यक्ति हैं, लेकिन हम यूं भी कह सकते हैं ये इस पद पर आने वाले पहले अफ्रीकी भी हैं, टोंगो देश के हैं ये। अच्छा मुझे बताओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज भी मिल चुका है, कब मिला था?
1969 में। ये भी पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते आगे। बताइए विश्व हास्य दिवस कब मनाया गया? तो वैसे तो ये हर साल मई महीने के पहले रविवार को मनाया जाता है, मतलब कोई फिक्स नहीं है। तो इस बार आप 2022 में देखोगे तो मई का पहला रविवार ये 1 मई को ही पड़ रहा है। तो हम इसे कब मना रहे हैं? 1 मई को। इसलिए मैंने आपको कहा था स्टार्टिंग में, इस बार 1 मई को 3 डे हम लोगों ने मनाए। कौन कौन से रिवाइज कीजिए फिर से। ये तो एक तो वर्ल्ड लाफ्टर डे हो गया, एक लेबर डे हो गया और एक उज्ज्वला दिवस हमने पहली बार मनाया। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर आप लोग बताइए विश्व ट्यूना दिवस कब मनाया जाता है? 2 मई को मनाया जाता है। ट्यूना एक प्रकार की मछली है जिसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 2 मई को वर्ल्ड ट्यूना डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये जो टूना है, जो नॉन वेजिटेरियन लोग होते हैं उनके लिए भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है, सोर्स होता है, क्योंकि टूना मछली में omega three, vitamin B twelve, protein और कई सारे मिनरल्स जैसे समृद्ध गुण होते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों में ओवर फिशिंग या कह दें अवैध फिशिंग के कारण ट्यूना मछली की आबादी में 97 परसेंटाइल से अधिक की गिरावट आई है। तो इसीलिए ट्यूना को विलुप्त होने से बचाने के लिए, इसके बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है वर्ल्ड ट्यूना डे। कब? 2 मई को। याद रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में अमित शाह अनि भजापची वच्चल नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा डॉक्टर ज्योत्सना कोल्हाटकर ने। तभी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने ही गृह मंत्री अमित शाह के ऊपर लिखी गई एक मराठी पुस्तक है उसको रिलीज किया है। इस बुक का नाम है अमित शाह अनि भजापची वच्चल और ये जो बुक है ये मराठी संस्करण है एक बुक का जिसका नाम है Amit Shah and the march of BJP, जिसको लिखा था दो जनों ने। एक का नाम है डॉक्टर अनिर्बान गांगुली और एक है शिवानंद द्विवेदी। तो इसी बुक का मराठी संस्करण है ये अमित शाह अनि भजापची वच्चल, और इसका मराठी संस्करण किया किसने है? तो डॉक्टर ज्योत्सना कोल्हाटकर ने। बाकी आपको पता है the boy who wrote a constitution नाम की बुक को किसने लिखा? राजेश तलवार ने लिखा। और एक बंगाली लेखक का नाम आपको याद होगा जिन्हें 2022 का ओ हेनरी पुरस्कार मिला है, उनका नाम क्या है? अमर मित्रा। उन्हें उनकी शॉर्ट स्टोरी गांव बूरो के लिए ये ओ हेनरी पुरस्कार मिला था। अच्छा यूं बताओ किस भारतीय लेखिका को अनुवादित हिंदी उपन्यास है उनका जिसका नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड, उसको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था? तो उन भारतीय लेखिका का नाम है गीतांजलि श्री। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। चलिए बताइए अभी हाल ही में किस देश ने लॉक्ड शील्ड 2022 साइबर रक्षा अभ्यास जीत लिया? तो आंसर होगा फिनलैंड ने।
आपको याद होगा हमने पढ़ा था नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जटिल live fire cyber defence exercise का आयोजन किया था, जिसे कहते हैं लॉक्ड शील्ड। कहाँ पे किया था बताओ? एस्टोनिया में। उसमें 24 टीमों ने पार्टिसिपेट किया और उनमें से विजेता रहा फिनलैंड। अच्छा, फिनलैंड से आपको याद आएगा अभी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 आई थी, उसमें टॉप पे फिनलैंड ही था, भारत तो 136 नंबर पे था। फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी है, करेंसी है यूरो, प्रधानमंत्री है सना मारिन। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। तो इस प्रश्न में आपको बताना है अभी किस राज्य का मियाँ का बाड़ा जो रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदल दिया गया, तो आंसर होगा राजस्थान। तो मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ पर है ये? राजस्थान के बाड़मेर जिले के बालोतरा इलाके में है और अभी इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया? महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया। इससे पहले भी आप लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में, सन 2018 में ये जो गांव है जहाँ पे ये स्टेशन है, इस गांव का नाम मियाँ का बाड़ा था, लेकिन उसका नाम बदल करके महेश नगर कर दिया गया और अब इस स्टेशन का नाम महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा उत्तर प्रदेश में जो अयोध्या एयरपोर्ट है उसका नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम पे किया गया। हरियाणा का हिसार एयरपोर्ट का नाम महाराजा अग्रसेन के नाम पे रखा गया। अभी हमने पढ़ा था कर्नाटक का जो शिवमोग्गा हवाई अड्डा है उसका नाम वहाँ के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के नाम पे रखा जाएगा। तो ये चीज़ें भी याद रखना। उसके अलावा आपने पढ़ा होगा मध्य प्रदेश का जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है उसका नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन किया गया था। पाताल पानी रेलवे स्टेशन ये भी मध्य प्रदेश का है, इसका नाम तात्या मामा रेलवे स्टेशन किया गया। और उत्तर प्रदेश का मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बनारस रेलवे स्टेशन किया। मध्य प्रदेश का भोपाल मेट्रो का नाम भोज मेट्रो किया गया। और हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम नेताजी एक्सप्रेस किया गया। कर्नाटक में जो हुबली रेलवे स्टेशन है उसका नाम श्री सिद्धरुद्रा स्वामी जी के नाम पे रखा गया। तो ये कुछ चेंजेस हुए हैं, इनको आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि कौन सी भारतीय अभिनेत्री इस वर्ष जूरी के सदस्य के रूप में कान फिल्म समारोह में भाग लेंगी, तो आंसर होगा दीपिका पादुकोण। अच्छा, पहले तो ये बताओ कौन से नंबर का है ये कांस फिल्म फेस्टिवल? पिचहत्तरवां है। तो अभी दीपिका पादुकोण को इस साल कांस फिल्म फेस्टिवल में जूरी के सदस्य के रूप में चुना गया और इसमें जूरी का नेतृत्व फ्रांसीसी अभिनेता विंसेंट लिंडन कर रहे हैं, जिन्होंने 2015 में कांस में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता था। ये वैसे नाम हमारे लिए ज़्यादा काम का नहीं है, हमारे लिए दीपिका पादुकोण का नाम इंपॉर्टेंट है, आप वही याद रखेंगे। और अगर मैं आपको बताऊं या आप पूछो क्या दीपिका पादुकोण ऐसा करने वाली पहली है, पहली भारतीय हैं, तो ऐसा नहीं है, इस इनसे पहले भी काफ़ी भारतीय आ चुकी हैं। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं तो ये बात है 1982 की। 1982 में कांस में जूरी सदस्य के रूप में शामिल होने वाली पहली भारतीय कौन बनी थी? तो आंसर होगा मृणाल सेन बनी थी। और चलो एक प्रश्न का उत्तर दो, अभी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी? तो फिर आप आंसर करना विद्या बालन। बढ़ते आगे।
चलिए बताइए, एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला जिसका नाम है आहार 2022, इसका आयोजन स्थल कौन सा है? तो आंसर होगा नई दिल्ली। तो आहार 2022 नाम से एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला international food and hospitality fair, इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। एक तो ये याद रखना कहाँ पे किया गया, नई दिल्ली में, और किसने किया? तो एपिडा यानी कि agricultural and processed food products export development authority ने, इसकी फुल फॉर्म हो गई है। ये चला 26 अप्रैल को शुरू हुआ और 30 अप्रैल तक चला ये, और ये इसका 36वां संस्करण था। अच्छा, मुझे आप बता सकते हो क्या अभी दिल्ली सरकार ने अपना एक शिक्षा गीत लॉन्च किया था, क्या नाम है उसका? इरादा कर लिया है हमने। अभी दूसरे खेलो मास्टर्स गेम्स 2022 का आयोजन ये भी नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में किया गया था। और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री संग्रहालय यानी कि प्रधानमंत्री म्यूजियम का भी उद्घाटन किया। उसके अलावा पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 ये भी कहाँ पे आयोजित किया गया था? दिल्ली में ही। और भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क कहाँ पे बना? तो आंसर होगा दिल्ली में। और दिल्ली पुलिस ने अभी उन्नति नाम से एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था। और देश का पहला स्मॉग टावर ये भी कहाँ पे लगा? दिल्ली में लगा। अच्छा, भारतीय रेलवे कहाँ पे सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगा, ये बताओ आप। तो ये प्रश्न चलिए आप ही के लिए रखता हूं मैं, बताओ, हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में टाटा समूह ने किसके साथ एयर इंडिया का विलय करने का फैसला किया? तो आंसर होगा एयर एशिया। तो अभी टाटा ग्रुप ने एयर इंडिया के प्रदर्शन में सुधार लाने के लिए एयर एशिया में एयर इंडिया का विलय यानी कि मर्ज करने का फैसला किया है। अच्छा, एयर इंडिया की बात है तो आप मुझे बताओ कि अभी एयर इंडिया के चेयरमैन कौन बने थे? एन चंद्रशेखरन, जो कि टाटा सन्स के अभी फिर से चेयरमैन बन गए। और एन चंद्रशेखरन अभी टाटा डिजिटल के भी अध्यक्ष बने थे। वैसे अभी टाटा ग्रुप ने अपना एक नया सुपर एप्लीकेशन लॉन्च किया है, क्या नाम है? न्यू। और अभी टीसीएस के फिर से एमडी सीईओ कौन बन गए? राजेश गोपीनाथन बन गए। और टाटा स्टील के सीईओ का नाम क्या है? टीवी नरेंद्रन है। अच्छा बताओ, CO2 capture करने के लिए भारत का पहला प्लांट शुरू किया था किसने? टाटा स्टील ने। वैसे टाटा स्काई का नाम बदल के टाटा प्ले कर दिया गया है। और रतन जी टाटा का नाम आपको याद होगा, दो प्रश्न इनसे याद रखो, इनकी जीवनी आने वाली है। Ratan and Tata the authorised biography, इसको लिखा किसने है? डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। और अभी आ, कौन सा भारतीय राज्य है जिसने रतन टाटा जी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया? तो आंसर होगा असम। सम्मान का नाम है असम वैभव। और अगर आपसे पूछा जाए कि 2022 और 2023 के आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर कौन बन गया है, तो आंसर होगा टाटा ग्रुप। अच्छा, सदी के शीर्ष परोपकारी लोगों की पहली सूची आई थी, उसमें टॉप पर कौन रहे? जमशेदजी टाटा।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पॉइंट्स बताए मैंने आपको रिलेटेड टू टाटा, जो भी न्यूज़ में रहे थे, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। तो गाइज ये लीजिए मई महीने के पहले वाले हफ्ते को हम लोगों ने कवर कर लिया। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों के सामने लेकर के आया, पूरी मेहनत की आप लोगों के सामने कि सारे फैक्ट्स बिल्कुल कम समय में आपके सामने लेकर के आ सकूं और आपकी प्रैक्टिस भी अच्छे से हो सके, इसीलिए इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड करवा दिया है। वहीं पे इनकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी अगर आप निकालना चाहो तो। लेकिन क्विज आप ज़रूर लगाना ताकि आपकी प्रैक्टिस बनी रहे, क्वेश्चन आपको रट जाए। और लास्ट में बस इतना कहूँगा, अगर सेशन अच्छा लगे, मेहनत अच्छा लगे तो वीडियोस को शेयर ज़रूर करना, सपोर्ट ज़रूर करना। वीडियोस को बिल्कुल सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, मेहनत लगातार जारी है, एक उम्मीद के साथ कि आप लोग कभी ना कभी तो सपोर्ट ज़रूर करोगे। बाकी ईश्वर की मर्जी और आपकी इच्छा। Thank you.